Hello everyone, welcome back to home tutor. आज के वीडियो में हम देखेंगे क्लास सेवेंथ के Sanskrit विषय के पाठ पाँच का अभ्यास कार्य। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो यहाँ पर पहला है एक पदेन उत्तरत। यहाँ पर कुछ प्रश्न है जिनका कि एक पद में उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, पंडिता सरस्वती इति उपाधिभ्याम का विभूषिता। पंडिता सरस्वती इस प्रकार की उपाधियों से किसे विभूषित किया गया? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा रमाबाई। हमने पाठ में पढ़ा था कि पंडिता और सरस्वती इन उपाधियों से रमाबाई को विभूषित किया गया था, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा रमाबाई। अगला प्रश्न है, रमा कुतः Sanskrit शिक्षां प्राप्तवती? रमा ने Sanskrit की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? यहाँ पर उत्तर हो जाएगा स्वमातुः। रमाबाई केन सह विवाहम अकरोत्? रमाबाई ने किसके साथ विवाह किया? तो यहाँ पर हो जाएगा विपिन बिहारी दासेन। क्योंकि प्रश्न हमारा तृतीय विभक्ति में है, यहाँ पर है केन, तो उसी के अनुसार उत्तर देना होता है विपिन बिहारी दासेन। अगला प्रश्न है, कासाम शिक्षाए रमाबाई स्वकीयम जीवनम अर्पितवती? किसकी शिक्षा के लिए रमाबाई ने अपना जीवन अर्पित कर दिया? नारियों की शिक्षा के लिए रमाबाई ने अपना जीवन अर्पित किया था, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा नारीणाम। अगला प्रश्न है, रमाबाई उच्च शिक्षार्थम कुत्र अगच्छत? रमाबाई उच्च शिक्षा के लिए कहाँ गईं? तो यहाँ पर हो जाएगा इंग्लैंड देशम। अगला प्रश्न है, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। तो देखिए यहाँ पर कुछ वाक्य लिखे हैं और इनमें कुछ पद ऐसे हैं जिन्हें रेखांकित किया गया है। इन्हीं रेखांकित पदों के अनुसार यहाँ पर प्रश्नों का निर्माण करना है। तो Sanskrit में इस तरह से जब आपको प्रश्न उत्तर देने हैं तो क्या करना होगा, आपको लिंग, विभक्ति और वचन का ध्यान रखना होगा, आपको याद होना चाहिए, तभी आप इस तरह के प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर पहला प्रश्न है, रमायाः पिता समाजस्य प्रताड़नाम असहत। रमा के पिता समाज की प्रताड़ना को सहे। तो यहाँ पर रमाया क्या है, षष्ठी विभक्ति का एक वचन है, तो हमारा जो प्रश्न बनेगा वो भी षष्ठी विभक्ति के एक वचन में बनेगा। तो यहाँ पर रमाया की जगह क्या हो जाएगा, कस्याह। कस्याह पिता समाजस्य प्रतारणाम असहत। अगला है पत्युः मरणानन्तरं रमाबाई महाराष्ट्रं प्रत्यागच्छत्। पति की मृत्यु के उपरांत रमाबाई महाराष्ट्र चली गईं। तो यहाँ पर पत्युः शब्द को रेखांकित किया गया है। पत्युः क्या है? ये भी षष्ठी विभक्ति का एक वचन है और पति शब्द कैसा है? पुल्लिंग शब्द है। तो उसी के अनुसार यहाँ पर हम प्रश्न निर्माण करेंगे। तो, तो यहाँ पर षष्ठी विभक्ति का एक वचन पुल्लिंग में क्या हो जाएगा? कस्य। कस्य मरणानन्तरं रमाबाई महाराष्ट्रं प्रत्यागच्छत्। किसकी मृत्यु के उपरांत रमाबाई महाराष्ट्र आ गईं? अगला है रमाबाई मुंबई नगरे शारदा सदनम अस्थापयत। रमाबाई ने मुंबई नगर में शारदा सदन स्थापित किया। तो यहाँ पर मुंबई नगरे को रेखांकित किया गया है। इसकी जगह पर हम प्रश्नवाचक शब्द लगाएंगे। तो यहाँ हो जाएगा रमाबाई कुत्र शारदा सदनम अस्थापयत। रमाबाई ने कहाँ शारदा सदन स्थापित किया? अगला है 1922 तमे ख्रीष्टाब्दे रमाबाई महोदयायाः निधनम अभवत्। सन 1922 ईस्वी में रमाबाई महोदया का निधन हो गया। तो यहाँ पर रमाबाई महोदयायाः को रेखांकित किया गया है। ये क्या है? रमाबाई शब्द स्त्रीलिंग है और ये षष्ठी विभक्ति एक वचन में है, तो हमारा प्रश्न भी षष्ठी विभक्ति एक वचन स्त्रीलिंग में होगा। तो यहाँ पर हम लगा देंगे कस्याः। 1922 तमे ख्रीष्टाब्दे कस्याः निधनम अभवत्। सन 1922 ईस्वी में किसका निधन हुआ? अगला है स्त्रियः शिक्षां लभन्ते स्म। तो यहाँ पर देखिए स्त्रियः शब्द को रेखांकित किया गया है और ये क्या है? स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति का बहुवचन है। तो हमारा जो प्रश्न होगा वो भी स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति का बहुवचन रूप होगा। यहाँ पर हो जाएगा काह शिक्षां लभन्ते स्म। अगला है प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। यहाँ पर प्रश्न दिए हैं, इनके उत्तर लिखने हैं। तो ये जो प्रश्न है इनके उत्तर हम पूरे वाक्य में लिखेंगे। पहला प्रश्न है रमाबाई किमर्थम आंदोलनम प्रारब्धवती। रमाबाई ने किसके लिए आंदोलन प्रारंभ किया? तो यहाँ पर उत्तर होगा रमाबाई बालिकानां स्त्रियाणां च कृते संस्कृतस्य वेदशास्त्रादिकस्य च शिक्षाये आंदोलनं प्रारब्धवती। रमाबाई ने बालिकाओं और स्त्रियों के लिए Sanskrit और वेद आदि की शिक्षा के लिए आंदोलन प्रारंभ किया। अगला प्रश्न है, निःसहायाः स्त्रियः आश्रमे किम किम लभन्ते स्म? निस्सहाय स्त्रियां आश्रम में किस किस लाभ को प्राप्त करती थीं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, निस्सहायाः स्त्रियः आश्रमे मुद्रण, टंकण, काष्ठकलादीनां च प्रशिक्षणाम् अपि लभन्ते स्म। निस्सहाय स्त्रियां आश्रम में मुद्रण, टंकण और काष्ठकला आदि का प्रशिक्षण प्राप्त करती थीं या उसका लाभ उठाती थीं। अगला प्रश्न है, कस्मिन् विषये रमाबाई महोदयायाः योगदानम् अस्ति? किस विषय में रमाबाई महोदया का योगदान है? तो इसका उत्तर होगा, स्त्री शिक्षायां समाज सेवायां च विषये रमाबाई महोदयायाः योगदानम् अस्ति। स्त्री शिक्षा और समाज सेवा के विषय में रमाबाई महोदया का योगदान है। अगला प्रश्न है, केन रचना द्वयेन रमाबाई प्रशंसिता वर्तते? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा, स्त्री धर्म नीति, हाई कास्ट हिंदू विमेन रचना द्वयेन रमाबाई प्रशंसिता वर्तते। स्त्री धर्म नीति और हिंदू कास्ट विमेन, ये दो रचनाएं हैं जिनसे कि रमाबाई की प्रशंसा होती है। अगला है, अधोलिखितानां पदानां निर्देशानुसारं पद परिचयं लिखत। यहाँ पर क्या है, कुछ शब्द रूप दिए गए हैं, इनका निर्देशानुसार परिचय लिखना है। जैसे कि यहाँ पर एक उदाहरण दिया हुआ है, पद है वेदानाम, इसका मूल शब्द क्या है? वेद। कौन सा लिंग है? पुल्लिंग है। विभक्ति कौन सी है? षष्ठी विभक्ति है। और वचन कौन सा है? बहुवचन है। इसी तरीके से अगला यहाँ पर है पिता, तो पिता का मूल शब्द क्या हो जाएगा? पितृ। लिंग क्या हो जाएगा? पुल्लिंग। पिता जो है वो पुल्लिंग शब्द है, तो यहाँ पर हम लिंग लिखेंगे पुल्लिंग। और विभक्ति कौन सी है? तो विभक्ति यहाँ पर है प्रथमा विभक्ति। और वचन कौन सा है? एक वचन है। अगला यहाँ पर देखिए शिक्षाएं। शिक्षाएं क्या है? ये इसका जो मूल शब्द है वो है शिक्षा। और लिंग क्या है? स्त्रीलिंग है। शिक्षा शब्द स्त्रीलिंग है, तो यहाँ पर लिखेंगे स्त्रीलिंग। कौन सी विभक्ति है? तो ये है चतुर्थी विभक्ति। वचन कौन सा है? तो ये है एक वचन।
अगला शब्द है कन्याह। तो कन्याह क्या है? इसका मूल शब्द हो जाएगा कन्या और लिंग इसका हो जाएगा स्त्रीलिंग। कन्या शब्द स्त्रीलिंग है तो यहाँ पर लिख देंगे स्त्रीलिंग। विभक्ति कौन सी है? तो यहाँ पर विभक्ति हो जाएगी प्रथमा। और कन्या शब्द का वचन क्या है यहाँ पर? तो ये हो जाएगा बहुवचन। अगला शब्द है नारी राम। तो नारी राम का मूल शब्द क्या है? नारी। लिंग क्या हो जाएगा? ये भी स्त्रीलिंग होगा। विभक्ति इसमें कौन सी है? षष्ठी विभक्ति है। और वचन कौन सा है? बहुवचन है। नारी राम ये बहुवचन है तो यहाँ पर लिखेंगे बहुवचन। अगला है मनोरमया। तो इसका मूल शब्द क्या हो जाएगा? मनोरमा। कौन सा लिंग है ये? स्त्रीलिंग है। मनोरमा शब्द ये स्त्रीलिंग है तो यहाँ पर लिखेंगे स्त्रीलिंग। और विभक्ति कौन सी होगी इसमें? तो यहाँ पर विभक्ति हो जाएगी तृतीया, वचन हो जाएगा एक वचन। तो इस तरीके से यहाँ पर मूल शब्द, लिंग, विभक्ति और वचन बताना है। अगला है अधोलिखिता नाम धातु नाम लकारम पुरुषम वचनन च लिखत। अभी हमने ऊपर क्या किया था? पदों का पद परिचय दिया था। तो अब यहाँ पर क्या है? धातुओं का लकार, पुरुष और वचन बताना है। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण दिया गया है आसीत। तो आसीत कौन सी धातु है? अस धातु का ये रूप होता है। और इसका लकार कौन सा है? लंग लकार है। पुरुष कौन सा है? प्रथम पुरुष है। और वचन कौन सा है? एक वचन है। इसी प्रकार से अगला है कुर्वन्ति। तो इसका मूल धातु हो जाएगा क्री और लकार इसका है लट लकार। पुरुष कौन सा है? प्रथम पुरुष है। और वचन यहाँ पर हो जाएगा बहुवचन। कुर्वन्ति है तो ये है बहुवचन का रूप। अगला है आगच्छत। तो ये गम धातु का रूप है, यहाँ पर धातु लिखेंगे गम और लकार इसका हो जाएगा लंग। लंग लकार का रूप है ये तो यहाँ पर लिख देंगे लंग। और पुरुष हो जाएगा यहाँ पर प्रथम पुरुषः और इसका वचन हो जाएगा एक वचन। अगला है निवसंती। तो इसका मूल धातु है वस, जिसमें कि नी उपसर्ग लगा हुआ है और इसका लकार हो जाएगा लट लकार। प्रथम पुरुष का ये शब्द है और यहाँ पर वचन हो जाएगा बहुवचन। अगला है गमिष्यति। तो इसका धातु है गम धातु। गम धातु का ये रूप है और लकार हो जाएगा यहाँ पर लृट लकार। पुरुष यहाँ पर हो जाएगा प्रथम पुरुष और वचन हो जाएगा एक वचन। इसी प्रकार से अगला है अकरोत। तो इसका धातु हो जाएगा क्री और लकार यहाँ पर हो जाएगा लंग लकार। पुरुष यहाँ पर होगा प्रथम पुरुषः और वचन हो जाएगा एक वचन। अगला है अधोलिखितानि वाक्यानि घटनाक्रमानुसारम लिखत। अब यहाँ पर कुछ वाक्य लिखे हैं, इन्हें घटनाक्रम के अनुसार लिखना है कि कौन सी घटना पहले घटी थी, उसी के अनुसार इसे लिखना है। जैसे कि देखिए यहाँ पर पहला है रमाबाई महोदया विपिन विहारी दासेन सह विवाहः अभवत्। अठारह सौ अट्ठावन तमे ख्रीष्टाब्दे रमाबाई जन्म अलभत। सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशं गतवती। उन्नीस सौ बाईस तमे ख्रीष्टाब्दे रमाबाई महोदयायाः निधनम् अभवत्। सा मुंबई नगरे शारदा सदनम् अस्थापयत्। सा स्वमातुः Sanskrit शिक्षां प्राप्तवती। तो इनमें सबसे पहली घटना कौन सी हुई थी? इनमें सबसे पहली घटना हुई थी रमाबाई का जन्म। इसे लिखेंगे नंबर वन पे, अठारह सौ अट्ठावन तमे ख्रीष्टाब्दे रमाबाई जन्म आलभत, ये हो जाएगा नंबर वन पे। अगला देखिए यहाँ पर इसके बाद क्या हुआ था, उन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी, तो यहाँ पर हो जाएगा सा स्वमातुः Sanskrit शिक्षां प्राप्तवती, ये हो जाएगा नंबर दो पर। फिर क्या हुआ था, उनका विवाह हुआ था, तो यहाँ नंबर तीन पे आ जाएगा रमाबाई महोदयायाः विपिन बिहारी दासेन सह विवाह अभवत्। इसके बाद कौन सी घटना घटी थी, यहाँ पर आ जाएगा ये जो नंबर गा पे है ये चौथे नंबर पे आ जाएगा सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशम गतवती। इसके बाद क्या हुआ था, उन्होंने मुंबई नगर में शारदा सदन की स्थापना की थी, तो यहाँ पर हो जाएगा पांचवें नंबर पर सा मुंबई नगरे शारदा सदनम अस्थापयत। और आखिरी वाक्य हमारे पास बचा घा नंबर का, जिसे कि हम छठे नंबर पर लिखेंगे 1922 तमे ख्रीष्टाब्दे रमाबाई महोदयाया निधनम अभवत्। 1922 ईस्वी में रमाबाई महोदया का निधन हो गया। तो इस तरीके से इसे घटनाक्रम के अनुसार लिखना है। तो इस प्रकार से हमने इस पाठ के अभ्यास कार्य को कर लिया है। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछें, और वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.